हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study circle 24 में। तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं CG OPEN SCHOOL का असाइनमेंट, जो कि मार्च महीने का जो असाइनमेंट है वो आ चुका है और आज के वीडियो में हम उसी का आंसर की बात करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए देखेंगे हम आज का जो वीडियो है क्लास टेंथ सब्जेक्ट मैथ्स का है। तो इसमें हम ये देखेंगे कि हम आपको मार्च महीने में कौन से कौन से प्रश्न दिए गए हैं और उसके आंसर, उसके हल आपको कैसे बनाने हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपके असाइनमेंट से संबंधित जो भी वीडियो अपडेट की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ओके, और साथ ही बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए देखते हैं यहाँ पास कि ये आपका पहला प्रश्न है। एक त्रिभुज के तीन कोणों का अनुपात दिया हुआ है, तीन अनुपात चार अनुपात पाँच। तो त्रिभुज के सभी कोण आपको ज्ञात करना है। ठीक है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं, मान लेते हैं कि त्रिभुज के तीन कोण हैं ए, बी और सी। ठीक है, तो angle A, angle B, angle C है। तो एंगल ए का मान थ्री एक्स सपोज करते हैं, एंगल बी का मान फोर एक्स और एंगल सी का फाइव एक्स। ठीक है, हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीन कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी। तो तीनों को हम योग कर देंगे। ठीक है, वीडियो को पॉज करके आप इसे नोट कर लें। ये देख सकते हैं आप यहाँ पास A plus B angle A plus angle B plus angle C is equal to one hundred eighty हो जाएगा। फिर इन तीनों को आप इसका मान लिखेंगे और तीनों को जोड़ देंगे, कितना आएगा, बारह एक्स आएगा, और डिवाइड करने पर कितना आएगा, पंद्रह। ठीक है, और अब आपको अलग अलग angle A, angle B, angle C का मान निकालना है, तो ये एक्स की जगह पे ये पंद्रह रखकर आप उसको निकाल सकते हैं, तीनों कोणों का मान। ठीक है, देखिए आप यहाँ से आप निकाल लीजिए। देखिए यहाँ पर पहला कोण निकालेंगे तो थ्री एक्स है, तो थ्री इंटू फिफ्टीन कर देंगे तो फोर्टी फाइव आ जाएगा। फिर जब दूसरा कोण निकाल रहे हैं तो angle B is equal to four x, तो फोर इंटू फिफ्टीन करेंगे तो सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। फिर एंगल सी निकालेंगे फाइव एक्स, तो फाइव इंटू फिफ्टी फिफ्टीन तो सेवेंटी फाइव डिग्री आ जाएगा। ठीक है, ये आपके पास आंसर आ जाएगा। ओके, चलिए अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। स्टूडेंट्स, सेकंड क्वेश्चन है पाइथागोरस प्रमेय लिखिए और सिद्ध कीजिए। ठीक है, ये आपके पास क्वेश्चन है चार नंबर का है। तो चलिए देखते हैं इसका। आपको पहले इसका कथन लिखना है, स्टेटमेंट। स्टूडेंट्स, यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। ठीक है, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर करें, जिससे कि आपके साथ साथ उनके भी हेल्प हो सके। तो ये देखिए यहाँ पर समकोण त्रिभुज का एक कथन दिया हुआ है उसे लिख लें। फिर आप इसे लिखने के बाद यहाँ से आप इसका डायग्राम बनाएंगे यहाँ से, ठीक है, ये डायग्राम है। और इसके बाद आप इसे पूरा ड्रॉ कर लें या वीडियो को पॉज कर लें, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अभी यहाँ पर ये सिद्ध हो गया, कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग, ठीक है। तो ये आपको सिद्ध करना था, ये हो गया इति सिद्धम, ठीक है। ये सिद्धम लिख सकते हैं या फिर सिद्ध हुआ, ठीक। अब अगला प्रश्न देखिए, सिद्ध कीजिए कि चक्रीय चतुर्भुज के कोणों का योग, सम्मुख कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो इसका स्टेटमेंट लिखेंगे आप, ये कथन लिखेंगे कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल कितना होता है, 180 अंश होता है। फिर इसके बाद ये आप डायग्राम बना लीजिए, फिर इसके बाद क्या-क्या ज्ञात है उसे लिखेंगे, ठीक है। और सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है उसे आप लिखिए। फिर इसका कंस्ट्रक्शन कर दीजिए, रचना करेंगे। इसके बाद इधर आप पूरा लिखेंगे इसको। तो ये आपके पास ये आ गया, सिद्ध हो गया कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। चलिए अब अगला प्रश्न देखिए, एक त्रिभुज एबीसी की रचना कीजिए जिसमें बीसी बराबर 5.5 सेंटीमीटर है, एंगल बी कोण बी बराबर 75 डिग्री है और कोण C angle C is equal to 45 degree है और इसका रचना के पद भी लिखना है। तो आप देख सकते हैं, इसे आप बना लेंगे यहाँ से, ठीक है। और फिर इसके बाद इसके रचना का पद यहाँ तीन चरण में दिया है उसे लिख लेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, पांचवा प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है, किसी कागज़ की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 33 सेंटीमीटर और 16 सेंटीमीटर है, इसे इसकी चौड़ाई के अनुदिश मोड़कर एक बेलन बनाया जाता है, तब इस बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। आयतन निकालना है, बेलन के आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, ये आपके पास दिया हुआ है, इसे आप लिख लें यहाँ से। फिर चौड़ाई दी हुई है, लंबाई 33, चौड़ाई 16 मीटर, फिर बेलन का परिधि और ऊंचाई इतना दिया हुआ है।
फिर इसके बाद यहाँ से आप फॉर्मूला यूज़ करेंगे, बेलन की परिधि बराबर सोलह टू पाई आर, ठीक है, इसका फॉर्मूला रख दीजिए पूरा यहाँ। और फिर आप यहाँ देख सकते हैं इधर आर बराबर ये दो से कट जाएगा, ठीक है, फिर इधर ये भी कटेगा तो कितना आएगा चार, सात में चार का गुणा करेंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस बटे ग्यारह, ठीक है। बेलन का आयतन निकालना है, ये फॉर्मूला हो गया, सभी का मान यहाँ पास पुट कर दीजिए, ठीक है। तो ये आपके पास छः सौ बहत्तर घन सेंटीमीटर आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, आपको सारे आपके क्लास के जितने भी असाइनमेंट के आंसर हैं वो आपको सारे असाइनमेंट के आंसर मिल जाएंगे आपको हमारे चैनल पर, तो इसलिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and best of luck.